अस्सलाम वालेकुम माय व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। आज हम बनाएंगे White Sauce Pizza, बहुत ही डिलीशियस, क्रीमी और बहुत ही मज़े का रेसिपी पूरी देखिएगा। तो चले तो रेसिपी स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हम चिकन को मैरिनेट कर लेंगे। चिकन को मैरिनेट करने के लिए यहाँ पे मैंने स्पाइसेस ले ली हैं। सब स्पाइसेस मैं डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूँगी। 180 ग्राम्स के करीब मेरे पास चिकन है और स्पाइसेस में मैंने सारी स्पाइसेस वन बाय फोर टीस्पून ली हैं। ओनली tandoori masala हाफ़ टी स्पून लिया है और हाफ़ टी स्पून ही गार्लिक और green chilli का पेस्ट लिया है। साथ में टू स्मॉल साइज़ के लेमन आपने स्क्वीज़ कर लेने हैं और ये सारी स्पाइसेस चिकन में डाल के साथ में वन टेबलस्पून योगर्ट ऐड करके आपने सारी स्पाइसेस को मिक्स कर देना है और चिकन को मैरिनेट होने के लिए हाफ़ आवर के लिए रख देना है। बेटे ने बोला था मम्मा Pizza बनाएं, तो मैंने उसे बोल दिया कि आप मेरे साथ हेल्प कराओगे, तो बस फिर ही इज़ इंसिस्टिंग कि मैंने हेल्प करानी है अब, तो इसलिए छोटे छोटे शॉर्ट्स जो हैं वो उसके भी आ रहे हैं। तो ये बहुत अच्छी पेरेंटिंग एक्टिविटी होती है कि आप अपने बच्चों को अपने साथ एंगेज किया करें डिफरेंट एक्टिविटीज़ में, तो इससे बच्चे बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं। और मोस्टली बेकिंग एक्टिविटीज़ को बच्चे बहुत एंजॉय करते हैं। आप भी इस तरह कीजिएगा और बच्चों को एंगेज कीजिएगा और आप देखना आपको भी बहुत मज़ा आएगा और बच्चों को भी बहुत मज़ा आएगा। तो हमारा चिकन यहाँ पे मैरिनेट हो चुका है। इसको हम हाफ आवर के लिए एक साइड पे रख देंगे और तब तक हम बाकी के सारे Ingredients को रेडी कर लेंगे। अभी pizza dough को रेडी कर लेते हैं और pizza dough की रेसिपी स्पेशली उन लोगों के लिए है जिनको नहीं पता चलता कि यीस्ट को किस टेम्परेचर पे एक्टिव करना है। ये बहुत इजी रेसिपी है। यहाँ पे मैंने 250 ग्राम्स मैदा लिया है, उसमें वन teaspoon active dry yeast add की है, साथ में वन टीस्पून शुगर ऐड कर दी है। थ्री टेबलस्पून के करीब मैंने योगर्ट ऐड किया है, ठीक है, और हाफ़ पिंच से भी कुछ कम मैंने बेकिंग पाउडर ऐड किया है, ठीक है। हाफ़ टी स्पून salt जाएगा इसमें। और ये सारे Ingredients ऐड करने के बाद मैंने हाफ़ कप मिल्क और हाफ़ कप नीम गर्म पानी, ल्यूक वार्म वाटर लिया है और इन दोनों चीज़ों को मैंने मिक्स कर लिया है, मिल्क और वाटर को। उसके साथ मैं इसकी डो बनाऊंगी। सेवन टू एट मिनट नीड करना है आपने। बहुत स्मूथ सी सॉफ्ट सी डो बना लेनी है, ठीक है। आप योगर्ट ऐड नहीं करना चाहते, आप एक एग ऐड कर लें। उससे ये होता है कि आपकी जो क्रस्ट बनती है वो सॉफ्ट होती है, उसके अंदर मॉइस्चर रिटेन रहता है और वो बहुत ज़्यादा ड्राई हार्ड च्यूई नहीं होती। और मैं मोस्टली Pizza में योगर्ट थ्री टेबल स्पून इसलिए ऐड कर देती हूँ कि इसमें चीज़ जानी होती है, इसमें सॉसेज ऐड होनी होती है, चिकन जाना होता है, तो वो फिर एग मैं इसलिए ऐड नहीं करती कि वो मुझे लगता है थोड़ी सी हैवी हो जाती है, ठीक है। अगर आप योगर्ट की जगह एग ऐड करना चाहते हैं तो आप उसको भी ऐड कर सकते हैं, उससे बेसिकली इसमें इमल्सीफाइंग प्रॉपर्टीज़ आनी है, ठीक है। आपकी डो का भी टेक्सचर बहुत स्मूथ हो जाना है और इसके रिज़ल्ट्स भी बहुत अच्छे आने हैं। तो यहाँ पे जब मेरे सारे Ingredients मिक्स हो गए हैं तो मैंने इस पे ऑयल डाल दिया। मैंने वन टेबलस्पून ऑलिव ऑयल डाला, आप कोई भी ऑयल डाल सकते हैं, कनोला ऑयल डाल सकते हैं। उसके बाद आपको जैसे बेटर लगता है आप इसको नीड कर लें। आप चाहे तो घर में जैसे आप प्लेन वीट डो को नीड करते हैं वैसे कर लें, चाहे तो आप इसको स्ट्रेच करके नीड कर लें, जैसे आपको बेटर लगता है, ठीक है। Ingredients प्रॉपर होने चाहिए और आपका जो मिल्क और वाटर है वो ल्यूक वार्म होना चाहिए, ठंडा हरगिज़ भी नहीं होना चाहिए। जो योगर्ट है वो रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए। नीडिंग आपकी सेवन टू एट मिनट्स होनी चाहिए, तो आपकी डो के रिज़ल्ट्स बहुत अच्छे आएंगे। अभी यहाँ पे डो मैंने रेडी कर ली है, इसको मैं कवर कर दूँगी क्लिंग फॉइल के साथ और इसको भी थर्टी मिनट्स के लिए एक साइड पे रख दूँगी। और आपको पता है Pizza के लिए बहुत छोटी-छोटी चीज़ें चाहिए होती है, तो आप बाकी के Ingredients रेडी कर लेते हैं। मैं इस बार White Sauce Pizza बना रही हूँ, तो White Sauce रेडी करने के लिए मैंने यहाँ पे हाफ अ टेबल स्पून बटर ले लिया है। इसमें मैं वन टेबल स्पून के करीब ऑयल ऐड कर दूंगी और ये दोनों चीज़ें जब मेल्ट हो जाएंगी तो इसकी मैं White Sauce प्रिपेयर करूंगी। बटर मेरा मेल्ट हो चुका है। यहाँ पे अब मैंने इसमें वन टेबल स्पून के करीब White फ्लावर ऐड कर देना है और इसे मैं सौते कर लूँगी। और जो White फ्लावर है वो स्मूथ सा हो जाए कंसिस्टेंसी में और थोड़ा सा लाइट सा उसकी खुशबू आनी शुरू हो जाए। और इस पॉइंट पे जब ये खुशबू अटेन हो गई तो मैं इसमें ठंडा दूध ऐड करूँगी। अच्छा, मिल्क आप जब भी White Sauce प्रिपेयर करते हैं तो आप चिल्ड मिल्क ऐड किया करें, उससे कभी भी जो लम्स नहीं बनेंगे। जो White फ्लावर होता है उसके लम्स बिल्कुल भी नहीं बनेंगे, एक भी नहीं बनेगा। अभी देखिए मैंने विस्कर भी नहीं लिया और अभी आपके सामने है, कोई लम्स नहीं बने। तो यहाँ पे इसको मिक्स करने के बाद मैं इसमें स्पाइसेस ऐड करूँगी। स्पाइसेस की एग्जैक्ट क्वांटिटी डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। मैंने स्पाइसेस में ऐड किया है salt, red chilli flakes, black pepper powder and oregano.
और ये सारी स्पाइसेस ऐड करने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करूँगी और इसकी डिज़ायर्ड थिकनेस अटेन कर लूँगी जितनी मुझे रिक्वायर्ड है। तो जब वो थिकनेस अटेन हो जाएगी तो मैंने चेडर चीज़ रखी हुई है, क्योंकि Pizza में दो चीज़ जो है मोस्टली यूज़ होती हैं, एक चेडर और एक मोज़रेला। मोज़रेला जो है वो आपको जो टॉपिंग पे नज़र आ रही होती है जिससे लेयर्स आती हैं, और जो चेडर है उसका फ्लेवर होता है। तो यहाँ पे मैं White Sauce के अंदर चेडर चीज़ ऐड कर सक कर देती हूँ। आपने अगर चेडर चीज़ White Sauce में नहीं ऐड करनी तो आप Pizza की बेस में उसको श्रेड करके लगा सकते हैं, ग्रेट करके। तो यहाँ पे मैंने इसमें वन टेबलस्पून क्रीम ऐड कर दिया है, चाहे तो ज़्यादा ऐड कर लें। यहाँ पे हमारी White Sauce रेडी हो गई है। अब हम चिकन जो मैरिनेट किया था उसको ग्रिल कर लेते हैं। यहाँ पे आपने एक ग्रिलिंग पैन लेना है। ग्रिलिंग पैन के अंदर ओनली वन टेबलस्पून ऑयल डाल के आपने उसको ग्रीस कर देना है। हमारा जो मैरिनेटेड चिकन है वो आपने इसके अंदर ऐड कर देना है और इसको आपने मीडियम फ्लेम पे बना लेना है। सिर्फ फाइव से सेवन मिनट लगेंगे और ये रेडी हो जाएगा। इसको मैंने कवर कर दिया है ताकि ये जल्दी सॉफ्ट हो जाए और फ्लेम मेरा मीडियम रहा है और आपके सामने है चिकन बहुत अच्छा ग्रिल हो जाता है और ये बहुत Best recipe है, बहुत मज़े का फ्लेवर आता है और चिकन हमारा यहाँ पे रेडी है। हाफ़ आवर बाद डो हमारी रेडी हो गई थी और मैंने उसके दो बॉल बना लिए थे। अच्छा, मीडियम साइज़ के आपके दो Pizza बन जाएंगे, जो मैंने आपको डो की रेसिपी दी है, ठीक है। और यहाँ पे मैंने डो के बॉल बना के ना उसको राइस होने के लिए रख दिया था। टेन से फिफ्टीन मिनट के लिए बॉल बना लिए थे। उसके बाद मैंने उसको रोल किया। मेरे पास मीडियम साइज़ की जो है वो Pizza पैन है यहाँ पे अवेलेबल। उसके अंदर मैंने इसकी जो शीट है इसको लगा दिया। उसको मैंने ऑलिव ऑयल के साथ ग्रीस कर लिया था। उसके बाद मैंने शीट को इसके ऊपर सेट किया और मैं फोक की मदद से इसके ऊपर प्रिक कर लूँगी, क्योंकि ताकि इसके अंदर एयर बबल्स ना बन जाए और एयर स्मूथली इसमें से बाहर आ जाए। तो प्रिक करने के बाद मेरी जो White Sauce मैंने रेडी की थी उस White Sauce को इसके ऊपर स्प्रेड कर दूँगी बहुत अच्छे से। और यहाँ पे अगर आप देखिए मैंने इसमें चीज़ डाली हुई है, अगर आपने चीज़ नहीं डाली तो आप यहाँ पे चेडर चीज़ स्प्रिंकल कर सकते हैं। White Sauce लगाने के बाद मैंने चिकन को इसके ऊपर लगा दिया। जितना चाहे आप चिकन लगा लें, जो Pizza की टॉपिंग होती है वो सब आपकी अपनी चॉइस के ऊपर है, जो आपको अच्छा लगता है आप उस पर लगा सकते हैं। बेसिकली बात होती है Sauce की, बाकी जो चीज़ें आपको अच्छी लगती हैं।
और यहाँ पे चिकन ऐड करने के बाद मैंने कुछ अनियन और टमेटोज़ ऐड कर दिए। आप चाहे तो यहाँ पे कैप्सिकम ऐड कर दें, हैलापीनियोज़ ऐड कर दें, तो इट्स अप टू यू। उसके बाद मैंने अगेन से इसके ऊपर मोज़रेला चीज़ की एक लेयर लगाई, एक लेयर नीचे लगाई। उसके बाद मैंने टॉपिंग करने के बाद एक लेयर ऊपर लगाई। उसके बाद मैंने इस पर red chilli flakes sprinkle कर दिए और ऑरेगनो स्प्रिंकल कर देना है और इसको मैंने बेक कर लेना है। बेकिंग का टेम्परेचर और टाइम भी मैं आपको मेंशन कर देती हूँ आगे। तो चले इसे बेक करते हैं। Pizza को हमेशा आपने 220 से 230 सेल्सियस पे टेन से 15 मिनट्स के लिए बेक करना है। आपने इस पर आई रखनी है। जब आपको लगे कि बस अब बेकिंग हो चुकी है, लाइट ऑन कर ले ओवन की और ध्यान रखें, तो बस फिर आपका Pizza रेडी है। 12 मिनट से 13 मिनट में प्रॉपर बेकिंग हो जाती है। अगर आपको इसका ब्रॉयल करके कलर देना है ऊपर चीज़ का तो वो आप दे सकते हैं। तो बहुत मज़े का Pizza रेडी हो गया। आई होप सो ये आपको पसंद आया होगा और आप इसे ज़रूर ट्राई करेंगे। Thank you so very much for watching this video. Do share and subscribe my channel.